Share market को मैं समझना आसान कर देंगे, पांच पॉइंटर पकड़िए, समस्याओं का समाधान कर देंगे। जिस भी company में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो उसका कम से कम ग्यारह साल का हो सके तो ट्रैक रिकॉर्ड बाजार में मिलना चाहिए। company की जो growth है वो जीडीपी की growth के मुकाबले दो गुना growth होनी चाहिए। company जो चला रहा है उस पर नजर जरूर रखो, उसको बोलते हैं लीडरशिप। company का रेवेन्यू और इसका यूनिट सेल, ये दोनों दस परसेंट ज्यादा बढ़नी चाहिए, दोनों में फर्क है।
Doctor Vivek Bindra, News24 पर आपका स्वागत है। वैसे तो आपको इंट्रोडक्शन की कोई जरूरत नहीं है, यूट्यूब के राजा, बड़ा business के Founder, motivational speaker, business consultant. पहला सवाल, अब Share Market की हर कोई बात करता है लेकिन समझ में किसी को नहीं आता। मुझे भी Share Market के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है, बस इतना पता है कि कभी-कभी लॉस में चले जाते हैं और कभी आपको बहुत प्रॉफिट मिल जाता है। So how this works, I want my viewers to know this.
देखिए, ये बात आपकी सही है, ज्यादा लोगों को जानकारी नहीं है। इंडिया में केवल अभी भी साढ़े तीन पौने चार परसेंट लोग ही Share Market में इन्वेस्ट करते हैं, पर अमेरिका में पचपन परसेंट लोग इन्वेस्ट करते हैं Share Market, ऑस्ट्रेलिया में चालीस परसेंट, यूके में तैंतीस परसेंट, जापान में तीस परसेंट, इंडिया में अभी पूरी अंडरस्टैंडिंग नहीं।
हाँ।
आज Share Market को मैं समझना आसान कर देंगे, पांच पॉइंटर पकड़िए, समस्याओं का समाधान कर देंगे। पहला पॉइंट क्या है? देखो, पहला मैंने आपको फाउंडेशन समझा दिया, कैश growth प्रॉफिट।
हाँ।
जिस company का कैश फ्लो खराब है, जिस company में लगातार हर महीने हर साल growth नहीं हो रही है और जिस company में प्रॉफिट नहीं है, वहां तो इन्वेस्ट करना ही नहीं।
हम्म।
दूसरा, अब शुरू करते हैं। अब ये तो फाउंडेशन था, पांच पॉइंट ले लेते हैं ताकि आपको शॉर्ट में पूरा ज्ञान मिल जाए।
इसी बीच मुझे एक, एक याद आ रहा है, मैं एक शो करती हूँ जिसका नाम है रिमझिम के फाइव पॉइंट्स, और उसमें मैं कोई भी टॉपिक के फाइव पॉइंट्स बताती हूँ। तो ये मुझे बिल्कुल अपना सा लग रहा है कि आप पांच पॉइंट में बताने वाले हैं Share Market की सच्चाई। <laughs> प्लीज कंटिन्यू।
तो मैं अब हम आपके साथ कनेक्ट कर गए। देखिए, पांच में ही बताते हैं हम भी आपको।
<laughs> पांच पॉइंट बताइए।
हम ये, ये Vivek Bindra के पांच पॉइंट हैं।
<laughs> बहुत ही बढ़िया।
तो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट है, जिस भी company में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो उसका कम से कम ग्यारह साल का हो सके तो ट्रैक रिकॉर्ड बाजार में मिलना चाहिए।
ठीक है।
यानी कि उसने इकोनॉमिक साइकिल के अप्स एंड डाउन ग्यारह साल में देखे हो, ग्यारह साल में कहीं तेजी भी देख ली हो, मंदी भी देख ली, और उस दौरान वो कभी इलीगल एक्टिविटी में ना घुसा हो, उसका ट्रैक रिकॉर्ड पूरा मिल जाए, ग्यारह साल की कम से कम ऑपरेटिंग history मिल जाए, उसको एनालाइज कर सको। जैसे आयशर है, आयशर तिहत्तर साल से चल रही है, तो अब अगर आज से ग्यारह साल पहले देखोगे वो एक सौ पैंतीस पे ट्रेड कर रहा था, आज तीन हजार पे ट्रेड कर रहा है।
हम्म।
तो आपको समझ में आ गया भाई growth है।
हम्म, हम्म।
ब्रिटानिया देखो, एक सौ उनतीस साल पुरानी company, एक सौ तीस साल पुरानी company है। दो हज़ार ग्यारह बारह में वो उस समय वो दो सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा था, आज बयालीस सौ रुपए पे ट्रेड कर रहा है। तो आपने पिछले कुछ सालों में अगर चाहते हो एक पॉजिटिव आस, तो याद रखिए थोड़ा ग्यारह साल का इतिहास।
हम्म। ठीक है, ठीक है।
दूसरा पॉइंट, company की जो growth है वो जीडीपी की growth के मुकाबले दो गुना growth होनी चाहिए।
हम्म।
यानी कि जितनी तेज देश ग्रो कर रहा है उससे दो गुना तीन गुना ग्रो करना चाहिए।
जीडीपी है कि भाई एक साल में देश कितने, एक साल में कितना ग्रो कर, आ, कितना माल बेचता है पूरा का पूरा देश, एक साल में कितने का सेल्स कर रहा है।
हम्म।
company की growth तो जब जीडीपी की growth से ज्यादा है, यानी कि company देश की growth से ज्यादा डबल रोट पे ग्रो कर रही है, है ना।
राइट।
अभी जैसे उदाहरण के रूप में हमारे देश अगर पांच परसेंट पे ग्रो कर रहा है तो company कम से कम दस परसेंट पे दोगुना ग्रो करनी चाहिए। मैं रैडिको खैतान का एग्जांपल देता हूं। देश की जीडीपी छह परसेंट थी, रैडिको खैतान की जीडीपी तेईस परसेंट थी। क्षमा चाहता हूं, जीडीपी कह रहा हूं, company growth. तो देश ग्रो कर रहा है छह परसेंट पे, रैडिको खैतान ग्रो कर रहा है तेईस परसेंट पे, और ग्यारह साल से ग्रो कर रहा है, तो इसका मतलब भैया company ठीक है।
राइट।
तीसरा पॉइंट, company जो चला रहा है उस पर नजर जरूर रखो, उसको बोलते हैं लीडरशिप।
ओके।
क्या उन्होंने कोई एंट्री बैरियर बनाया, उनके प्रमोटर का बैकग्राउंड देखो, लोग कैसे हैं, उनका फोरकास्ट अचीव होता है नहीं होता, वो खुद तनख्वाह कितनी लेते हैं, ऐसा तो नहीं खुद बहुत मोटी तनख्वाह ले जाते हो, पैसा अपने घर पे ले जाते हो, है ना। क्या वो आ, अपनी हर कॉल पे अवेलेबल रहते हैं, क्या ऐसा तो नहीं अपनी रिश्तेदारी में पैसा बांट रहे हो, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन कर रहे हो, अकाउंट्स उनके ठीक हैं, क्या ऐसा तो नहीं उनके चक्कर में उनकी लीडरशिप बार बार छोड़ के भाग जाती हो, अरे लीडरशिप बार बार छोड़ के भाग जाती हो। क्या ऐसा तो नहीं कि उनके यहाँ कोई ईमानदारी पर सवाल उठते हो, कॉम्पिटेंट है, पैशनेट है, ये नहीं कि दस धंधों में लगे पड़े हैं, इसको बस ऐसे ही किसी के हाथ में दे रखा है।
हम्म।
अगर मैनेजमेंट ठीक होगी तो बात बनेगी। चौथी चीज, प्रमोटर का इक्यावन परसेंट अगर स्टेक है तो उसका इंटरेस्ट बना रहेगा।
हम्म। ओके।
अगर जो मालिक है company का उसका खुद का ही पांच दस परसेंट रह गया है, पिचानवे नब्बे परसेंट दूसरों के पास है, उसका इंटरेस्ट नहीं आएगा।
हम्म।
अगर उसके हाथ में company की हिस्सेदारी आधी से ज्यादा है, इक्यावन परसेंट से ज्यादा है, तो इससे उसका फोकस बना रहेगा, हर एक्टिविटी पे ध्यान देगा, विजन लोगों को समझाएगा, बड़ा मोटिवेटेड रहेगा और डिसीजन खुद लेगा। नहीं तो अगर सात अलग अलग घोड़े अलग अलग दिशाओं में एक रथ को ले जा रहे हो तो रथ उल्टा होएगा ही होएगा। तो डिसीजन लेने वाला एक ही इंसान हो। पांचवा पॉइंट, जैसे रिमझिम के पांच पॉइंट, मेरा पांचवा पॉइंट, company का रेवेन्यू और उसका यूनिट सेल, ये दोनों दस परसेंट से ज्यादा बढ़नी चाहिए।
हाँ।
दोनों में फर्क है। मान लो डाबर company है, हाँ, उसके जूस के डब्बे ग्रो कर रहे हैं, भाई पिछले साल बेचे थे सौ डब्बे, इस साल बेच रहे हैं एक सौ पांच, तो वो पांच परसेंट ग्रो किए।
हाँ।
रेवेन्यू पिछले साल सौ था, इस साल एक सौ दस, वो दस परसेंट ग्रो किया। हम कह रहे हैं दोनों ग्रो करने चाहिए क्योंकि इसमें चालाकी हो सकती है। बट डब्बे ज्यादा नहीं बिके लेकिन महंगे करके बेच दिए, या हो सकता है डब्बे बहुत ज्यादा बिक गए पर सस्ते करके बेचे तो रेवेन्यू नहीं आया, है ना।
ठीक है। हम्म, हम्म। हम्म।
आपने दस रुपए के जूस को सात रुपए का बेच दिया तो बहुत ज्यादा लोगों ने ले लिया, लेकिन रेवेन्यू तीस परसेंट कम हो गया। तो बात यह है कि company का दोनों चीजें बिकनी चाहिए।
हम्म।
जैसे मारुति सुजुकी है, गोदरेज कंज्यूमर है, इन लोगों का हर साल यूनिट, उनकी गाड़ी मारुति की और टोटल रेवेन्यू, ये दोनों दस परसेंट से ज्यादा ग्रो करता है, तो इसलिए सेफ रहता है।